भूशन जूलर्ज किया आर्थिक स्थिती ठीक ना होने के कारण आठवी कक्षा में स्कूल छोड़ कर लुध्याना में नौकरी करनी पड़ी कुछ सालों बाद पिता के कहने पर सरकारी स्कूल से दस्वी पास करने के बाद बीए दृत्यवर्ष तक घर से ही प्राइवेट और बीए तृत्यवर्ष जीजी डीएस डी कॉलेज राजपूर से रेगुलर पढ़ाई करके ग्रेजुएशन पास की कालिदास पढ़ाई के साथ साथ महनत मजदूरी भी करते रहे वर्ष दो हजार में बाल विकास योजना लंबा गाउं जिला कांगणा में लिपिक के पद से सरकारी सेवा शुरुकी और उसके बाद पंचरुखी मंडी चमबा बैजनात पालंपूर लंबा गाउं भवारना स्थत पालंपूर में सेवाई देने के बाद अब इनको वरिष्ट सहायक से तहसील कल्यान अधिकारी के पद पर पदोन्नती मिली है कालिदास अपनी सर्विस के दोरान करमचारी राजनीती में भी सक्रिया है महासचे पालंपूर के सलाहकार पंचरुखी में उपाध्यक्ष तथा सामाजिक न्यायवम अधिकारीता विभाग करमचारी संग के 2012 से लेकर 2020 तक निर्वाचित परदेशा ध्यक्षिर रह चुके हैं इसके अलावा समाज सेवा में भी इनका विशेश योगदान रहता है जरुतमंद, बिमार, विद्यार्थी, गरी, पिडित्व, अनाथ, असहाए, बच्चों की सहायता करना किसी के साथ भी हो रहे अन्याय के विरुद आवाज उठाना तथा न्याय दिलाने के लिए प्रयास करना इनकी प्राथ मिक्ता रहती है कोली समाज से संबंधित होने के कारण बर्तमान में अखिल भारतिय कोली समाज की कांगड़ाईकाई के जिला अध्यक्ष है इन टीवी के लिए अजेपाल की रिपोर्ट